तो हमें A complement B complement complement set बताना है इसमें तो अगर मैं बोलू A का complement A का complement तो इसका अतला universal set में से अगर मैंने A को minus कर दिया तो I'll get the complement of A ठीक है तो यह meaning is simple question करने कोशिश करते हैं तो पहला इसने दिया हुए हमें question find A compliment तो A set के है 1,2,3,4 और universal set के है 1 से लेके 9 तक है तो इसमें थे universal set में से हम minus कर देंगे 1,2,3,4 तो that means 5,6,7,8,9 तो हमारा result आ गया 5,6,7,8,9 ठीक है तो यह हमरे पास आ गया result second हमने ले लिया B compliment बी compliment का simple सा meaning है universal set के elements में से बी set के elements minus करने है बी set है 2,4,6,8 तो ठीक है 2,4,6,8 minus कर देते हैं 1,3,5,7 और 9 यह B compliment आ गया थर देते हैं A union C का compliment तो इसका मतलब यह हुआ कि universal set में से we will be subtracting A union C के elements ठीक है अगर मैं यहां पर से elaborate कर लिखता हूँ तो यह हो गया 1,2,3,4,5,6,7,8,9 minus A union C A union C किया तो यह element आ गया 1,2,3,4 और दो element और आ गया 5 और 6 5 और 6 तो इसमें से हमने माइनस कर दिया तो क्या बच गया हमारे पास हमारे पास सिर्फ तीन element बच गया we are left with 3 elements कौन गों से 7,8,9 ठीक है तो यह result आ गया हमारे पास इसका का result आगे 7,8,9 फूर्थ पार्ट शेक कर लेते हैं फूर्थ पार्ट इस A union B का compliment तो इसका मतलब यूनिवर्सल सेट में से अगर हम A union B के elements को हटा दे तो हमरे पास result आ जाए तो पहले यू रिख लेते हैं इसका मतलब पहले यू रिख लिया तो 1,2,3,4,5,6 बहुत ही elementary से question नहीं तो ऐसा नहीं कि exam में कैसे करना है exam में आप परेशान हो परेशान हो जरूरत नहीं elementary या तो आप ऐसे कर लें या आप graph figure मनाई कर सकते हैं union भी A और B का union किया तो यह union करके आ जाएगा 1,2,3,4,6,8 तो जो element नहीं है हमारे पास 1,2,3,4 तो 1,2,3,4 इदर आ गया 5 तो 5 बच जाएगा हमारे पास और क्या बच जाएगा 6 तो minus हो गया 7,8,9 बच जाएगा तो यह element आ गया हमारे पास A union B का compliment इसका मतलब 5,7,8,9 एड है नहीं 8 भी नहीं आएगा 8 तो यहाँ पर आ रहा है तो we'll be left with 5, we'll be left with 7 और हमारे पास बच गया 9 ठीक 6 इदर है 6 इदर है और पर छुट गया गलती से 9 तो जो इसका result आ गया 5,7,9 नेक्स देखते हैं A के compliment और compliment तो यह प्रॉपर्टी होती है हमें यह देखने जिरूत है नहीं A के compliment का compliment जो होगा वो A ही आएगा इट इस दप्रॉपर्टी ठीक है तो यह set A आ गया जो भी आपका set A दिया हुआ है set A दिया हुआ है 1,2,3,4 तो इसका result आ गया 1,2,3,4 अब B-C का compliment तो पहले हम B-C करें तो B-C कर लेते हैं तो question number एक लेते हैं हमें 6th part तो first B-C का में compliment निकालना है तो पहले में B-C निकालता है इसके लिए तो B-C कितना हो जाएगा B set दे रखा है 2,4,6,8 और C दे रखा है 3,4,5,6 तो minus करेंगे तो 2 बचेगा 4 तो common आ रहा है और 6 भी आ रहा है तो 2 और 8 बचेगा 2 और 8 अब इसका मुझे compliment करना है तो B-C का compliment का मतलब simple सा हुआ कि universal set में से हम B-C के elements को minus कर देंगे ठीक है तो minus कर दें इसको तो जो भी answer रहेगा वो answer रहेगा हमारा कितना है 1,3,4,5,6,7,9 तो बहुत elementary question है नेक्स question करते है find the compliment of the following sets तो compliment आ यह रिता चुका हूँ compliment का मतलब क्या होता है अगर एक set है एव सा compliment का simple सा meaning है कि U-A ठीक है तो देखते हैं यहाँ पर फर्स question कि A दिया हुआ A-B-C तो U में से A-B-C minus कर देंगे तो फर्स का answer आगे हमारे पास D-E-F-G-H second part B दिया हुआ A-B-C तो U में से minus कर देंगे तो result बच जाएगा हमारे पास A-B-C और H correct third C का compliment C का compliment निकाल ला है तो ठीक है युनिवर्सल सेट में से A-E-G minus कर देंगे तो B-D-F और H similarly D-Dash निकाल ला है हमको D का compliment निकाल ला है तो D में जो है उससे minus कर देंगे निवर्सल सेट में से हमारे पास क्या आएगा हमारे पास आजाएगा हमारे पास आजाएगा थर्ड कुशन देखते हैं तो इसका जो इनिवर्सल सेट है वो तो हो गया capital N और राइडान दे कॉम्प्लिमेंट व दे फॉल्विंग सेट तो यह तो बहुत इजी इसे जल्दी करते हैं यह पर करने कोशिश करते हैं यह लिखा हुआ है X is that X is an even natural number तो इसका जो कॉम्प्लिमेंट आएगा तो इसका कॉम्प्लिमेंट आजाएगा इसकी जगा ओड आजाएगा ओड ठीक है अगर यह सेट है A तो इसका अतलब A कॉम्प्लिमेंट में क्या आजाएगा X is that X is an odd natural number इसकेंड X is that X is an odd natural number तो X तो odd natural number है अगर इसका हम कॉम्प्लिमेंट लेंगे तो जो इसका कॉम्प्लिमेंट आएगा A डैश उसमें क्या आएगा पूरा सेट यही आएगा और नहीं आएगा वो क्या जाएगा इन दोनों में कोई कॉम्प्लिमेंट में कुछ कॉम्प्लिमेंट में कुछ कॉम्प्लिमेंट नहीं आता है अच्छा अब यह लिखा हुआ है X is that X is a positive multiple of 3 X is that X is a positive multiple of 3 तो अगर मैं इसका a' निकालो So that means compliment निकालो So X is not a X is not a positive multiple of 3 यह result आजाएगा X is a prime number So that means अगर मैं इसका compliment निकालो So that means X is not a prime number तो इसे compliment जो आएगा इसका Compliment में क्या आजाएगा X is not a prime number मतलब अगर यह set A है तो मैं A' की बात कर रहा हूँ Similarly question number इसका 5th part देते है X is a natural number divisible by 3 and 5 ठीक है तो 5th question हम आप इसका करते है जो question discuss करने हैं आज़ो discuss करेंगे तो यह एगर मैं set माने कोशिश करता हूँ 3 से भी divide हो रहा है तो इसका मतलब यह ऐसे number होगा है यह जो set दिया हुआ है आपको 15, 30, 45 ठीक है इस तरीके के number natural numbers तो यह set है आपका A तो इसका मतलब अगर मैं अगर इसका compliment निकालता हूँ question number 5 भी बात कर रहे है तो हमारे पास क्या होगा इसका मतलब ऐसे number आ जाएंगे let us say मैंने लिग दिया 10 तो जो की 3 से भी जो 3 से divide नहीं होगा और 5 से भी divide नहीं होगा right तो ऐसे elements मैंने पास यहां पे आएंगे तो जो number ना तो 3 से divide हो ना 5 से divide हो क्योंकि अगर मैंने लिग दिया एक number let us say 60 आपको example दे रहो तो 3 से भी divide हो रहा है और 20 से भी divide हो रहा है अगर मैंने एक number लिग दिया आपके लिए यहां पे 18 तो 18 तो हमारे set में नहीं आएगा ठीक है so ultimately जो हमारा result आएगा यहां पे मैं आप रिजर्ट लिखरो